अरे बाप रे, गुड मॉर्निंग गाइस। वैसे गुड मॉर्निंग से ज़्यादा बैड मॉर्निंग लग रही है मुझे तो। इतनी ज़्यादा बुरी हालत कैसे हो गई मेरे गद्दे की? व्हाट, मैं तो बेड शीट पे सोया ही नहीं था। और भाई साहब मेरा बेड, अरे एक मिनट बेड छोड़ो, मेरा घर कहाँ पर गया? वैसे तो मेरे घर की हालत पहले से ही ख़राब है, बट कम से कम रोड से तो ठीक ही है। मैं पता नहीं यहाँ कैसे आ गया। वैसे मैं मेरे घर के आसपास ही हूँ। ओ नो, मेरे घर पे कोई चोरी वोरी तो नहीं हो गई कि चोर मेरे को उठा के यहाँ डाल गया हो? छोड़ूंगा नहीं इस चोर के बच्चे को।
वाह, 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 क्या बढ़िया मेंशन है। अरे भैया इसने तो यार दुनिया के सारे मेंशन को पीछे छोड़ दिया। अरे फ्रैंकलिन कब से इतना अमीर हो गया?
एक मिनट, ये मेरे ही घर की लोकेशन है ना, या मैं कहीं और आ गया? हेलो हे रिपोर्टर्स, मेरी बात सुनिए गाइस, ये असल में कौन सी जगह पर है?
अरे फ्रैंकलिन भैया क्यों मजाक करते हो, इतने अमीर हो गए रातों रात हमको बताया नहीं। अरे आपका तो यहाँ पर चारों तरफ नाम नाम हो गया है।
व्हाट भाई साहब, ये इतनी प्यारी गाड़ी किसकी है?
अरे फ्रैंकलिन भाई तुम्हारी होगी जब तुम्हारे घर पे खड़ी है। <laughs>
बात तो सही कही वैसे, बट मुझे एक बात समझ नहीं आ रही है, मेरा घर ये ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं था, मतलब घर तो मेरा यही था। ओ भाई साहब ये सब क्या चल रहा है? अरे भाई congratulation Franklin for your new home.
अरे फ्रैंकी भैया आइए आइए, कांग्रेचुलेशन।
अरे बच्चे फ्रैंकलिन कांग्रेचुलेशन, कैसा लगा सरप्राइज? ओके तो अब भी मुझे समझ में आया, इसका मतलब तुम लोगों ने मेरा ये घर बनाया है। बिल्कुल भाई, और रातों रात बना दिया। माफ करना तुझे, जरा पता ना चले इसलिए हमें तेरे बेड से उठाकर रोड पे डालना पड़ा। आ, ठीक है ठीक है, इसके लिए तो भाई मैं यहाँ कहीं भी चला जाऊं यार। लेकिन एक बात बताओ, इतना बड़ा घर इतनी रात को तुमने एक साथ कैसे अरेंज कर दिया? ओए इसीलिए हमको दुनिया के माइटीएस्ट सुपर हीरो नहीं बोलते। इतना ही नहीं फ्रैंकलिन, तेरे घर में हमने बहुत बढ़िया बढ़िया सीक्रेट छुपा के रखे हैं, ईस्टर एग। जा जाके एक बार खोज और सुन, घर में बहुत सारी सीक्रेट लोकेशन है भाई, भूल मत जाइए, घूम मत जाइए इधर उधर। वाह, अब तो मेरा पर्सनल होम जिम भी है भाई, क्या बात है। अब shinchan पिंचन चौ मेरे साथ चलो ना।
अरे मैं तो एक बार इस घर में गायब ही हो गया था, मैं दोबारा नहीं जाऊंगा। पहले तो मुझे मैप रोड चाहिए इस घर का।
बात तो सही है यार, इतना बड़ा घर हो गया है, इवन इस बार तो एक दो तीन फ्लोर हो गए हैं घर के। खैर चलो गाइस आप लोग और हम साथ में चलते हैं। ओके अब यहाँ पर सनबाथ लेने के मजे भी हम आराम से लेट के ले सकते हैं भाई, और पूल भी एकदम कवर्ड अप है, मतलब बारिश भी आएगी तो बारिश में भी हम पूल में नहा सकते हैं। बाकी गाइस देखिए, ओके यहाँ पर स्टेयर्स है एक, और इधर क्या है? I think, अरे वो क्या चीज़ है गाइस? टोनी ने कहा तो था कि घर में बहुत सारे ईस्टर एग्स मिलेंगे और सीक्रेट्स। ये तो मुझे ऐसे लग रहा है जैसे इस वॉल का चेहरा हो, ऊपर आंखें और नीचे स्माइल। भाई साहब कितनी क्रीपी लग रही है यार इसकी स्माइल, रेड रेड टाइप की। गाइस आप लोगों को भी अगर ये स्माइल दिख रही है तो जल्दी वीडियो लाइक करो और चैनल सब्सक्राइब। बाकी मैं टोनी से पूछ लेता हूँ इसका क्या मतलब है। टोनी, अरे भाई इतनी जल्दी घर भी घूम लिया? अरे नहीं, अभी तो मैं इसी फ्लोर पर चल रहा था। मैं कह रहा था वो जो सामने वाली वॉल है मेरे मेन बेडरूम के पास, उस पर तूने वो क्रीपी सी स्माइल क्यों लगाई है? स्माइल क्रीपी सी? पागल हो गया है क्या यार, मैंने तो ऐसा कुछ नहीं लगाया। अरे फ्रैंकलिन तू जरूर धोखे में है, सही से पहले मुंह धुल ले उसके बाद घर घूमियो। अरे तुम कैसी बातें कर रहे हो यार, मैंने और मेरे दोस्तों ने सबने देखी है वो क्रीपी सी स्माइल उस वॉल पे लगी हुई। अभी दिखाता हूँ, अभी है।
ओ माय गॉड, देखा वहां तो कुछ भी नहीं है फ्रैंकलिन।
अरे फ्रैंकलिन भैया कैसी बातें करते हैं।
अरे गाइस थी, तो अगर आपको भी इसमें यहाँ पर यहाँ पर वही स्माइल दिखी तो जल्दी वीडियो लाइक करो और चैनल सब्सक्राइब और कमेंट में यस लिखिए। यार ये अवेंजर्स तो मेरी बात सच मानेंगे नहीं, खैर छोड़ो, हमने काम करते हैं। ये अरे व्हाट, मैंने ध्यान ही नहीं दिया भाई, यहाँ पर भी प्ले ग्राउंड वाला एरिया है। ओके, और यहाँ पर ये नया नहीं, नया नहीं है, ये हमारा फर्स्ट फ्लोर है। फर्स्ट फ्लोर के बाद एक सेकंड फ्लोर भी है और ग्राउंड फ्लोर भी है, मतलब टोटल तीन फ्लोर हो गए। और गाइस सेकंड फ्लोर पे भी यहाँ पर एक भाई साहब एक नहीं दो दो अलग अलग तरीके के, भाई ये तो शॉप है भाई कार्स की। और यहाँ पर बिजनेस किया जा सकता है आराम से लोगों को, मतलब हम यहाँ पर शोरूम में कार दिखा सकते हैं भाई। ओके, अपना हेलीकॉप्टर भी है, मतलब मेरे गैराज के ऊपर ही टोनी ने हेलीकॉप्टर भी रखवा दिया है, क्या बात है। बाकी गाइस मैंने ground floor and first floor and second floor तो चेक कर लिया, बट मेरा घर का मेन एंट्रेंस चेक नहीं किया जो कि ये है। इसको देखते हैं। व्हाट, ओ भाई साहब यहाँ पर देखिए सामने इतनी ब्यूटीफुल सी बाइक रखी है। मैंने काम करता हूँ, ये जो रिपोर्टर्स हैं, हेलो सर, हैं, अरे मैं तो इन रिपोर्टर्स को बुलाने आया था कि यहाँ की भी फुटेज कवरेज कर लें, पर ये क्या, ओ my God ये तो ब्लड है गाइस, ये सब क्या चल रहा है? ये घर में कुछ अजीब अजीब चीज़ें नहीं हो रही हैं, मतलब पहले वो क्रीपी सी स्माइल फिर गायब हो जाना, और अब ये रिपोर्टर्स गायब हो गए तो भाई यहाँ पे ब्लड ही ब्लड है। अरे बाप रे, हो सकता है यहाँ पे थोड़ा मोड़ा एक्सीडेंट हो गया और वो रिपोर्टर यहाँ से चले गए हों। खैर मैं अवेंजर्स को जाके बताता हूँ कि असल में घर के सामने शायद एक्सीडेंट हो गया है। अवेंजर्स, मेरी Avengers, oh my god Avengers, अब ये अवेंजर्स कहाँ चले गए भाई साहब? ये सब क्या चल रहा है? मुझे तो अब थोड़ा सा डर हो रहा है। एक तो घर भी इतना बड़ा है, हो सकता है वो आसपास कहीं छुपे हों। वैसे टोनी ने कहा था इस घर में बहुत सारे सीक्रेट रूम भी हैं और मैंने तो अभी तक कोई भी सीक्रेट रूम फिगर नहीं किया। ओके, यहाँ पर कुछ मेरे रूम थे जो लॉक्ड पड़े थे। आई थिंक टोनी कौन से रूम की बात कर रहा था भाई? यहाँ पर भी कोई रूम नहीं है, यहाँ पर भी नहीं। चलो ऊपर करते हैं गाइस, फर्स्ट वाले फ्लोर पर चलते हैं। भाई साहब ये क्या है? ये तो क्लॉक है गाइस, कितना बढ़िया लग रहा है यार वो, बहुत ही सही। अवेंजर्स कहाँ पर हो तुम लोग? shinchan मिर्चा चौक, ये वाला डोर खोलता हूँ। व्हाट, ओ भाई साहब तो ये सीक्रेट रूम। एक मिनट, यहाँ पर तो पूरे घर के सीसीटीवी कैमरास को मॉनिटर किया जाता है, बट भाई साहब यहाँ पर तो कोई बैठा ही नहीं है। और कैमरास लगे कहाँ कहाँ पर है मुझे ये भी नहीं पता। और shinchan मिंचन, अरे बाप रे कंप्यूटर रूम भी है। ये तो किसी तरह का भाई मेरे को, ओ my God ये कौन है? अरे यार ये टोनी ने मेरे घर में इतने सारे रूम बनवा दिए और मुझे पता ही नहीं है। भाई साहब अब ये अवेंजर्स गए कहाँ पर? shinchan मिंचन चॉप तुम लोग कहाँ पर गए? इसमें देखते हैं। व्हाट, ओ भाई साहब ये तो थिएटर रूम है, मतलब होम थिएटर। क्या बात है गाइस, मतलब अब तो भाई मूवी देखने में भी मजा आ जाएगा, कुछ भी देखने में। खैर जल्दी जाता हूँ बाहर और जाकर देखता हूँ कि shinchan मिंचन चॉप कहाँ पर है। अरे जल्दी देखता हूँ shinchan पिंचन चॉप।
अरे फ्रैंकी भैया क्यों चीख रहे हैं, मैं तो यहाँ पर हूँ।
अरे वो रहा shinchan, भाई साहब एक मिनट, नया बेडरूम भाई साहब यार, मतलब चलो ठीक है, अब तो मैं बोल रहा हूँ shinchan पिंचन चॉप तुम लोग तो यहीं सो जाना, बट एक बात मुझे समझ नहीं आई, पिंचन और चॉप कहाँ पर है?
अरे वो तो टीवी देख रहे हैं लिविंग रूम में।
अच्छा, और अवेंजर्स?
वो तो शायद अपने घर चले गए थे, मुझे नहीं पता। वो कह रहे थे कि यहाँ पर फ्रैंकलिन मिला नहीं मिला नहीं, हम भी आपको ढूंढने में लगे थे और उसके बाद ना तो आप मुझे मिले और ना ही अवेंजर्स भैया मिले।
What guys, ये क्या, एक घर में इतने सारे लोग कैसे गायब हो सकते हैं? और इवन वो रिपोर्टर्स भी भाई साहब गायब हो गए। गाइस रात हो गई भाई साहब, यहाँ पर अवेंजर्स का कोई नाम निशान नहीं है। वैसे रात कितनी ब्यूटीफुल लग रही है ना अपने घर पर। shinchan मैं क्या बोलता हूँ, तू सही कह रहा है, अवेंजर्स घर ही चले गए होंगे, अब तो तू जाके सो जा, बाकी मैं थोड़े से मजे ले लेता हूँ उस बढ़िया व्यू के।
ठीक है ठीक है फ्रैंकलिन भैया, मैं जाके सोता हूँ। और हाँ, यहाँ पर ना पूरे घर में बहुत ही खतरनाक सीक्रेट रूम है, तो ध्यान से कहीं खो मत जाना।
अरे नहीं खोऊंगा, बच्चा समझाए क्या मुझे।
चलो गाइस जल्दी सोते हैं। हाँ आज तो मैं पिंचन और चौक के साथ पहले टीवी देखूंगा, उसके बाद जाके सोऊंगा। और मेरा तो नया बेडरूम है, उसमें बाद में सोएंगे।
हे हे, बड़ा मजा आ रहा है सुनने में। भाई बहुत मजा आ रहा है।
अरे ये लोग तो टीवी देखते देखते सो गए, चलो मैं भी सो ही जाता हूँ यहीं पर। कल देखेंगे नए बेडरूम में कैसे सोने में मजा आएगा। कितना बढ़िया घर है, पूरा घर अभी घूमा भी नहीं है।
गाइस मुझे लिटरली में भाई मज़ा तो बहुत आ रहा है इस घर में, बट ये घर बड़ा सीक्रेटिव है यार, मतलब नया है तो ऑब्वियस सी बात है, अजीब अजीब सा भी लगेगा ना। सोचिए एक मिनट, अब ये क्या है गाइस, देखिए मेरा तो देखते ही गला सूख गया भाई। ये ये, ये खून, ये फिर से ब्लड कहाँ से, ये क्या हो रहा है? ये घर के आसपास ब्लड ब्लड क्यों देखने मिल रहा है और लोग गायब क्यों हो रहे हैं? ओ no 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 no, एक मिनट, अरे ये कौन सा, अरे एक और नया बेडरूम और टीवी भी। भाई साहब ये कितना बड़ा घर है। आ, अरे किसने मारा? अरे हेल्प मी, बचाओ। ऐसा लगा किसी ने मेरे को धक्का दिया पीछे से। घर में कोई चोर वोर है क्या? हेल्प मी प्लीज। मेरे को चक्कर आ रहा है भाई, मैं तो लगता है बेहोशी हो जाऊंगा। इतनी गर्मी क्यों लग रही है भाई? अभी तो इतना ज़्यादा ठंडी ठंडी लग रही थी, एसी चल रहा था, और एक मिनट ठंड के मौसम में यहाँ पर गर्मी कहाँ से आ गई? ये क्या हो रहा है? अरे जल्दी उठकर, एक मिनट, व्हाट, इतनी रोशनी है? आग, ओ भाई साहब, लगता है अब तो पक्का घर में कोई चोर घुसा है भाई, कोई कोई कुछ तो खतरनाक चीज़ है यार। देखिए पूरे घर में आग, नहीं नहीं पूरे नहीं है, शायद इसी बेडरूम में आग है। अरे भागो, आ, बचाओ, हेल्प मी। भाई साहब मेरे को फायर एक्सटिंग्विशर चाहिए। एक रूम में आग लगी है तो पूरे घर में फैल जाएगी और उसके बाद पता नहीं क्या हो जाएगा। shinchan पिंचन चौक अपने बेडरूम में सो रहे होंगे। No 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 no, अरे बाप रे, अरे बाप रे, बचाओ, हेल्प मी। भाई साहब क्या खतरनाक आग लग रही है, भाग भाग फ्रैंकलिन भाग यहाँ से। फायर एक्सटिंग्विशर, फायर एक्सटिंग्विशर कहाँ पर रखा होगा? हाँ ये रहा। ऑलराइट दोस्तों जल्दी से यहाँ पर इस पूरे घर की आग को बुझाते हैं। भाई साहब ये आग तो मुझे ले डूबेगी। Come on come on come on come on come on come on. ये क्या गाइस, ये आग तो बुझने का नाम नहीं ले रही है भाई। कुछ तो गड़बड़ है भाई, कुछ तो गड़बड़ है यार। मुझे पहले से ही शक हो रहा था कि इस घर में कुछ गड़बड़ है। खून और उधर आग, और भाई साहब किसी ने मेरे को पीछे से धक्का मार के बेहोश भी किया।
ओह माय गॉड, मैं एक काम करता हूँ, जल्दी से घर के बाहर जाता हूँ और जाकर देखता हूँ, ऐसा तो नहीं है कुछ गुंडे वुंडे लोग आ गए हो हमारे घर पर, उनकी गाड़ी वाड़ी तो होगी ही ना, उसी से पता चल जाएगा। जल्दी देखना पड़ेगा भाई। अगर घर के, एक मिनट गाइस, ये क्या, ये पेड़ पर लाल लाइट क्यों चल रही है? ऐसा लगता है किसी ने घर के सामने हमारे कार या ट्रक खड़ा कर रखा हो एंड उससे लाल लाइट उसकी हेडलाइट से सीधी पेड़ पर जा रही है। भाई साहब ये लाइट तो मेरे घर के मेन डोर की तरफ से आ रही है, रेड रेड टाइप की। अभी देखते हैं क्या चल रहा है। अरे बाप रे, उम्मीद करता हूँ सब कुछ ठीक हो। पता नहीं एवेंजर्स भी बिना कुछ कहे अपने घर, ये तो सेम वही लाइट्स है भाई, क्रीपी टाइप की, वही स्माइल जो मैंने सुबह वॉल पे देखी थी और गायब भी हो गई थी। अरे बाप रे क्या है। मैंने एक काम करता हूँ गाइस, इस बार इन लाइट्स का फोटो या वीडियो बना लेता हूँ, क्योंकि एवेंजर्स को फिर से दिखाऊंगा तो वो यकीन कर लेंगे, नहीं तो भाई साहब उनको दोबारा दिखाऊंगा और ये गायब हो गए तो ऐसा ही करते हैं। एक मिनट, आ, अरे बचाओ, ऐसा लगता है भाई इसके अंदर भी, इस वॉल के अंदर भी कोई सीक्रेट रूम है और वहां से कोई शूटिंग करके मेरे को मारना चाह रहा है। ए, ये जो भी है उसको छोड़ूंगा नहीं पक्का। गाइस घर में कोई चोर या फिर मॉन्स्टर घुसा पड़ा है भाई, जो मेरे घर को पूरा क्रीपी मॉन्स्टर हाउस बना दिया है। अरे बाप रे, फिलहाल इतनी रात को मैं कहाँ जाऊँ? यहाँ पर तो भाई साहब बारह एक बज रहे हैं रात के, कोई उठा भी नहीं होगा, और कोई उठा भी होगा तो यहाँ पर वो चोर लोग ही होंगे, मेरी बैंड बजा देंगे। अब भी तो गाइस मेरे पास बस एक ही चॉइस है, मैं एक काम करता हूँ, चोरी चुपके से कहीं से घर में घुसता हूँ और जाकर अपने भाई पुराने वाले बेडरूम में ही सो जाता हूँ। हाँ मैं तो हिलूंगा अभी नहीं सुबह तक, जब तक सुबह नहीं हो जाती है। ए मॉन्स्टर कहीं के, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं। चलो भाई मैं नहीं देख रहा किसी क्रीपी रूम को, कुछ भी हो, जल्दी जाता हूँ। हैं अरे ये क्या, अब मैं अंदर क्यों नहीं जा पा रहा? नहीं ओ भाई साहब, अब यहाँ कोई कुछ इनविजिबल है क्या? भाई समझ नहीं आ रहा है भाई इस घर में क्या क्या सीक्रेट घुसे पड़े हैं। अवेंजर्स ने रातों रात ये घर बनाया, और कैसा घर भाई, इतना ज़्यादा खुफिया घर कौन बनाता है? इस सबका सवाल का जवाब तो अवेंजर्स ही देंगे। फिलहाल मैं काम करता हूँ, किसी दूसरी जगह से चला जाता हूँ। चलो चलो जल्दी चलते हैं। अरे बाप रे, एक minute, what, oh my god, ये तो, ये तो वही रिपोर्टर्स हैं जो सुबह यहाँ पर मेरे घर को लेकर चीयरिंग कर रहे थे और, और फोटोज खींच रहे थे। ओ my God, इसका मतलब वो यहाँ से गए नहीं थे, वो गायब नहीं हुए थे यहाँ पर उनको। ओ my God, ये क्रीपी स्माइल भाई साहब, ये पक्का भूत है भाई। अब तो मैं बता रहा हूँ ये मेरा घर नहीं है, ये मॉन्स्टर हाउस है। ये नया वाला जो घर है ये मॉन्स्टर हाउस है, देखिए इसको। ओ नो, अंदर तो shinchan पिंचन चॉप भी है। वैसे shinchan पिंचन चॉप तो सेफ ही होंगे क्योंकि उनके रूम में तो कोई दिक्कत नहीं थी। मैं काम करता हूँ भाई साहब, जल्दी से जाता हूँ अपने पुराने रूम में और जाकर सो जाता हूँ। ये सब एक बुरा सपना है, आ, ये सच्चाई नहीं हो सकती। एक दिन में एवेंजर्स घर बना ही नहीं सकते, बना सकते हैं तो ऐसा घर थोड़ी ना जो भाई साहब मॉन्स्टर हाउस हो। ये मैं कुछ भी सोचे जा रहा हूँ भाई, ये सब सपना है भाई। मैं तो सो रहा हूँ जाके सीधा यहाँ पर। लिटरली मैं इस एवेंजर के बच्चों को मैं बताऊंगा नहीं। अरे ये क्या हो गया? ओ, अरे बाप रे, बड़ी जोर से लग गई। हेल्प मी, अरे कोई बचाओ मेरे को।
अरे कोई उठाओ यहाँ से। फिर से ऐसा लगा किसी ने मेरे को धक्का दिया भाई। कोई है? AVENGERS help me guys comment में एवेंजर्स हेल्प लिखिए। ये क्या? लगता है मैं फिर से कुछ घंटों के लिए बेहोश हो गया था और इस बार तो मेरे पुराने रूम में भी आग लग गई। मैंने सोचा था मेरा पुराना रूम तो सेफ़ रहेगा ही क्योंकि एवेंजर्स इसमें कोई मॉडिफिकेशन नहीं किया। बट यहाँ पर भी आग लग गई। ओ भाई साहब shinchan पिंचन चॉप का क्या? वो तो सेफ़ होंगे ना। गाइस वो लोग कहाँ पर हैं? जल्दी से आप लोग प्लीज़ अवेंजर्स हेल्प लिखिए। क्या पता रात को अवेंजर्स हमें बचाने आ जाए। ओ नो बचाओ हेल्प मी ये आग मेरे को चला के मार देगी। गाइस आपको अवेंजर्स को बताना पड़ेगा, इस घर में कुछ तो गड़बड़ है भाई। इस घर में या तो कोई चोर है या फिर ये घर ही पूरा मॉन्स्टर है या भूत है, कुछ तो गड़बड़ है जिस जो यहाँ पर लिटरली में मेरे पूरे घर को चला रही है और साथ साथ में मेरे को भी मार रही है। बेचारे shinchan पिंचन चौप वो ठीक तो होंगे ना? मुझे तो उनकी चिंता हो रही है, पूरे घर में आग लगी है और वो भी अपने बेडरूम में सोए थे एकदम साइड में। ओ नो ये सब क्या हो गया? <laughs> काश काश ये सब सपना होता। अवेंजर्स ने मेरा घर इस तरह से मॉडिफाई ना किया होता। किया होता तो कम से कम घर अच्छा होता भाई, ऐसा नहीं। हेल्प मी बचाओ। अरे भाई हमें यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी काम आ गया था, इसलिए फ्रैंकलिन को बिना बताए आना पड़ा।
बिल्कुल सही कहा, फ्रैंकलिन को अच्छा नहीं लगा होगा।
अरे तो मैं क्या करता, मैं उसको ढूंढ रहा था। अब हमने उसके लिए इतना बड़ा घर तो बना दिया, बट भाई रोड मैप बना नहीं पाए। अब समझ ही नहीं आया कि फ्रैंकलिन था कहाँ पर। उठी कसम, बिल्कुल सही कहा। मैं क्या बोलता हूँ, उस घर के जो अधूरे काम रह गए थे वो पूरे करने चलते हैं।
बिल्कुल सही कहा, जल्दबाजी का काम अच्छा नहीं होता।
हाँ जल्दी चलिए। बाकी यहाँ पर ये वाली कार कहाँ से ले आए तुम लोग? अरे hulk को लगा अगर बीच में कोई गुंडे लोग मिल जाएंगे तो hulk उन्हें फोड़ेगा। अरे हम जंग पर नहीं जा रहे हैं भाई, फ्रैंकलिन का घर बसाने जा रहे हैं। खैर चलो जल्दी चलते हैं और जाकर देखते हैं हमारे फ्रैंकलिन भाई के हाल कैसे हैं। वैसे गाइस फ्रैंकलिन को मजे तो खूब आएंगे, मतलब अपने नए घर में। आप ही बताओ उसको कल रात मजे आए या फिर नहीं आए? तो यस लिखिए, नहीं आए तो नो लिखिए।
अरे कैसी बात कर रहा है टोनी, उसका इतना बढ़िया घर है, उसको मजे ही आए होंगे।
बिल्कुल सही कहा। हा, हा, हा। अब तो shinchan पिंचन चॉप के भी अलग अलग बेडरूम है। बिल्कुल, इवन मैंने फ्रैंकलिन के लिए एकदम भाई सेकंड फ्लोर पे एकदम टॉप न्यू एकदम सीक्रेटिव बेडरूम भी रखा है फ्रैंकलिन के लिए। मुझे नहीं पता उसने वो वाला बेडरूम एक्सप्लोर कर लिया होगा या नहीं कर लिया होगा तो उसके मजे मजे, वरना बेचारा अपने पुराने बेडरूम में सोया होगा। लगता है ये अरे ये क्या? अरे बाप रे, shinchan पिंचन चॉप तो बाहर है। ओ भाई साहब ये क्या, पहले दिन ही घर में झगड़ा हो गया क्या जो ये shinchan पिंचन चॉप बाहर पड़े हैं?
अरे बाप रे, लेकिन ये तीनों तो बहुत शरारती हैं, तो फ्रैंकलिन को बाहर निकाल देंगे। फ्रैंकलिन को कैसे बाहर निकाल सकता है?
वही तो मुझे समझ नहीं आ रहा। ए, shinchan पिंचन चॉप उठो, क्या कर रहे हो तुम लोग? उठो भाई, क्या हो गया? वो भाई भाई कलवे का बच्चा ना बाहर निकाल दिया, उसको छोड़ेंगे नहीं। लेकिन उसने तुम्हें घर से बाहर क्यों निकाला?
वही तो नहीं पता, हम तो बस टीवी देखते देखते सो गए थे। <laughs> बिल्कुल सही कहा, ये फ्रैंकलिन भैया के बच्चे खुद नए घर में मजे ले रहे हैं और हमें बाहर निकाल के फेंक दिया। अरे बाप रे, ये फ्रैंकलिन तो बड़ा खतरनाक निकला।
hulk को फ्रैंकलिन की ये आदत अच्छी नहीं लगी। hulk फ्रैंकलिन को पकड़ के पीटेगा, उसने बच्चों को बाहर कैसे निकाला? बिल्कुल सही कहा, ये बात तो सही कही। ओ भाई फ्रैंकलिन कहाँ पर है तू? वैसे वो कौन से बेडरूम में सोया होगा?
I think guys उसने ना अपना नया बेडरूम फाउंड कर ही लिया होगा। सेकंड फ्लोर पे था वो, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर भाई कार का शोरूम भी सेटअप किया है मैंने। फ्रैंकलिन, फ्रैंकलिन कहाँ है तू? गाइस अगर आपको पता हो फ्रैंकलिन कहाँ है तो कमेंट में प्लीज़ लिखिए। यार फ्रैंकलिन तो अपने नए बेडरूम में है ही नहीं, कहीं ऐसा तो नहीं है वो shinchan पिंचन चॉप के रूम से जल गया, उसको shinchan पिंचन चॉप का रूम ज़्यादा पसंद आया हो तो उसने उनको उनके बेडरूम से निकाल के बाहर फेंक दिया हो। नहीं भाई, इवन यहाँ का तो भाई कंबल भी बेडशीट भी एकदम फ्रेश है, कोई ऐसा लगता है कोई किसी ने पैर भी नहीं रखे हैं भाई बेडशीट पे। ये क्या चल रहा है? मुझे तो लगता है फ्रैंकलिन शायद अपने पुराने बेडरूम में ही सो गया है। फ्रैंकलिन, अरे यहाँ पर भी नहीं है।
अरे टोनी कुछ पता चला?
वही तो मैं ढूंढ रहा हूँ फ्रैंकलिन को। अरे ये क्या, ओ my God, अबे shinchan पिंचन चॉप, ये क्या हो गया फ्रैंकलिन को?
अरे हमें नहीं पता फ्रैंकलिन भैया को किसने मारा।
ओ my God, रात को ऐसा तो नहीं है घर में चोर घुस गए और भाई साहब चोरी के चक्कर में फ्रैंकलिन को मार दिया और तुम लोगों को बाहर निकाल दिया।
ये ये किसी बातें कर रही हैं, फ्रैंकी भैया जिंदा हो गए।
जल्दी से हमें फ्रैंकलिन को यहाँ पर जिंदा करना पड़ेगा भाई। अरे बाप रे, मरा हुआ इंसान जिंदा नहीं होता। मुझे तो ये भी नहीं पता कि फ्रैंकलिन अभी जिंदा है मर गया है।
काम कर, उसकी नब्ज चेक कर और सीपीआर देने की कोशिश कर।
गाइस अगर आप चाहते हो फ्रैंकलिन जिंदा हो जाए और हमें पता है कि उसके साथ इसने किसने किया, तो प्लीज जल्दी से कमेंट में हार्ट का इमोजी स्पैम कीजिए ज्यादा से ज्यादा। फ्रैंकलिन प्लीज प्लीज, अरे मेरे भाई उठ जल्दी। फ्रैंकलिन क्या हो गया है तेरे को? shinchan पिंचन चॉप, क्या तुम्हें कुछ भी याद नहीं है रात क्या बताएं?
चाची में हम तो सो गए थे सोफे पर। हाँ।
ओह नो फ्रैंकलिन, <laughs> मेरा भाई अपने नए घर में भाई एक रात तक नहीं गुजार पाया।
बिल्कुल सही कहा।
कितना सैड था फ्रैंकलिन। <laughs> मेरा घर पूरा बर्बाद है, अब तो सोने में मजा भी नहीं आता, मजा छोड़ो नींद ठीक से नहीं आती।
अबे ये क्या फ्रैंकलिन भाई इतना सैड है तू अपने घर को लेकर? ले अब तेरा घर ही रिपेयर करूंगा मैं आज।
फ्रैंकलिन से अपने नए घर की खुशी नहीं झिली, हमें छोड़ के चला गया। ऐसा कुछ नहीं हो सकता, मेरा भाई इस तरह से आत्महत्या नहीं करेगा। गाइस पक्का फ्रैंकलिन को किसी ने मारा है, आप मेरी बात को मानते हैं ना? मुझे तो लगता है इसमें पक्का रेड hulk या फिर ब्लैक फ्रैंकलिन, इनमें से किसी सुपर विलन का हाथ है। इन्होंने किसी ने कुछ गड़बड़ की है घर में जिसके इस्तेमाल से फ्रैंकलिन को मारा गया है। मैं जल्दी देखता हूँ, शहर के हर एक रेस्टोरेंट से लेके होटल तक, होटल से लेके बैंक तक, बैंक से लेके एयरपोर्ट तक, मैं हर जगह छान मारूंगा उस रेड hulk को और ब्लैक फ्रैंकलिन को पूछ के रहूंगा कि भाई पक्का गाइस हर बार उन लोगों का कनेक्शन निकलता है फ्रैंकलिन की जान जाने में, फ्रैंकलिन को मुसीबत में लाने में। इस बार भी वही होंगे, उन्होंने पक्का कोई साजिश रची होगी रातों रात घर में और फ्रैंकलिन को उसी के घर में मार दिया। यहाँ पर मुझे, अरे बाप रे, और मजा आ गया। <laughs> कल रात मैं कभी नहीं आ रहा, कल की रात मैं कभी नहीं बोलूंगा। अरे मेरी जिंदगी सफल हो गई। <laughs> ऐसा तूने क्या कर दिया जो तेरी जिंदगी सफल हो गई? मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी रुकावट चली गई मुझे छोड़कर।
और अब मैं माला माल हो जाऊँगा। ये ये क्या कह रहा है तू? कहीं ऐसा तो नहीं है गाइस इसने फ्रैंकलिन को उसके घर पर मारा और फ्रैंकलिन के लिए जो मैंने इतनी सारी कार्स और ज्वेलरी और पैसे रखे थे छुपा करके एक सीक्रेट रूम में चोरी कर लिया इसने। अच्छा रेडल के बच्चे, मैं तुझे छोड़ूँगा नहीं, तुझे चोरी करनी थी कर लेता, लेकिन तूने फ्रैंकलिन को क्यों मारा? हाँ? और क्या कह रहा है, कम से कम ये तो बता दे मुझे मार क्यों रहा है? उस बात पर जिस वजह से तूने मुझे फ्रैंकलिन को मुझसे छीन लिया। क्या? अरे मैंने कुछ नहीं किया, मेरी प्लीज पूरी बात तो सुन ले, मैं क्यों खोजता ये तो जान ले, जल्दी बता। तू ऐसा क्यों कह रहा है कि तेरी जिंदगी की रुकावट कल जिंदगी से हमेशा के लिए हट गई और गरीबी गरीबी हट गई मेरी जिंदगी से। इसका क्या मतलब है? मैंने लॉस सैंटोस का सबसे बड़े बैंक में कल डाका डाला और पैसा ही पैसा हो गया मेरे पास, पुलिस भी नहीं पकड़ पाई। अब जिंदगी भर मैं कभी गरीब नहीं रहूँगा, अमीर रहूँगा। मैं तो ये कह रहा था। क्या इसका मतलब तूने मेरा समय बर्बाद किया? बता ब्लैक फ्रैंकलिन कहां पर है? ब्लैक फ्रैंकलिन, और अब वो तो नॉर्थ यंगटन गया है किसी काम से। बहुत ज्यादा डरा हुआ और सहमा हुआ लग रहा था, ऐसा लगता है जैसे किसी को मार के आया हो। क्या गाइस, फिर तो मुझे ब्लैक फ्रैंकलिन का पीछा करना पड़ेगा। जल्दी मैं नॉर्थ यंगटन की तरफ निकलता हूँ। फ्रैंकलिन मेरे भाई तू वेट कर, मैं तुझे इंसाफ दिलाऊंगा। hulk को तो यहाँ पर समझ नहीं आ रहा टोनी कब आएगा।
जब तक टोनी आता है हमें फ्रैंकलिन के फ्यूनरल की तैयारी करनी चाहिए।
उठी कसम, फ्रैंकलिन को हम उसके घर में ही दफनाएंगे। बिल्कुल सही कहा, हम उसका आखिरी क्या बोलते हैं उसको,
उसको बोलते हैं अंतिम संस्कार।
हाँ जो भी बोलते हैं फ्यूनरल या अंतिम संस्कार, वो हम उसके घर में ही करेंगे।
बिल्कुल सही कहा। तो उसके लिए क्या करना होगा?
hulk यहाँ पर फ्यूनरल के लिए बहुत सारा सामान लेकर आएगा। hulk फ्रैंकलिन को पूरी इज्जत के साथ अलविदा करेगा। ऊपर वाला फ्रैंकलिन को अपनाए।
बिल्कुल, ऊपर वाला उसकी आत्मा को शांति दे।
चलो चलो जल्दी चलते हैं।
<laughs> फ्रैंकलिन भैया हम आ रहे हैं, आप वेट करना। shinchan ध्यान रखना फ्रैंकलिन भैया का।
hulk जल्दी जा रहा है और फ्यूनरल का सारा सामान लेके आएगा।
फ्रैंकलिन को जिसने भी मारा है ऊपर वाला उसको नर्क से भी बुरी जगह देगा, मैं जानता हूँ। हम उसको छोड़ेंगे नहीं।
वाह भाई बिल्कुल, हमारा कलवा कितना अच्छा था भाई।
नहीं बाप रे, मुझे तो लगता है गाइस जिसने फ्रैंकलिन भैया को मारा है वो पक्का ना अभी भी घर में ही छुपा हुआ है। आपको क्या लगता है, क्या वो चोर घर में छुपा हुआ है? तो प्लीज़ कमेंट में यस या फिर नो लिखिए। मैं जाकर घर के ना कैमरा चेक करता हूँ, क्या पता सीसीटीवी कैमरा में कोई फुटेज यहाँ पर रिकॉर्ड हो गई है फ्रैंकलिन भैया को मारते हुए। हाँ पढ़ लो जल्दी कैमरा। आ, अरे बाप रे, किसने मारा मुझे? आ बड़ी जोर से लगी, मुझसे तो हिला भी नहीं जा रहा। गाइस जल्दी टोनी भैया को बुलाओ, हेल्प मी। गाइस कमेंट में हेल्प मी लिखिए, हेल्प shinchan लिखिए। किसी ने मुझे मारा नहीं, मुझसे उठा नहीं जा रहा। <laughs> अरे ये क्या, मुझे ऐसा लगा दोस्तों जैसे मैं बेहोश हो गया था और अब मुझे लग रहा है कि काफ़ी शांति है मेरे आसपास। ये क्या, ये तो रात हो गई। मुझे लगता है गाइस कोई बुरा सपना देखा मैंने। फ्रैंकलिन भैया पक्का जिंदा होंगे। हाँ मुझे पूरा यकीन है, मैं पक्का सो गया हूँ यहीं पर और उसके बाद मुझे बुरा सपना आया जिसमें फ्रैंकलिन भैया को किसी ने मार दिया है। मैं जल्दी जाकर देखता हूँ। हैं ये क्या, अरे बाप रे, ये अभी भी बुरा सपना चल रहा है क्या? ऐसा लगता है कोई भूकंप आया हो। अच्छी बात है टोनी भैया ने हमारे घर को मजबूत बनाया, भूकंप में भी हमारा घर टूटेगा नहीं। फ्रैंकलिन भैया आप कहाँ हैं? अरे बाप रे, अरे पिंचन चौक कहाँ पर है? मुझे तो समझ नहीं आ रहा ये सपना छाया सच कि फ्रैंकलिन भैया मर गए हैं।
ये तो लगता है सच ही था। देखिए फ्रैंकलिन भैया सच में मर गए हैं। ये क्या हो रहा है? एक मिनट, सिर्फ हमारा घर क्यों हिल रहा है, बाकी सब तो ठीक है। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है। आ, कुछ तो गड़बड़ है। फ्रैंकलिन भैया जल्दी उठिए। हैं ये क्या, ये लाल लाल रोशनी क्या आ रही है हमारे घर की तरफ से? मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है। हैं आई, ये तो वही क्रीपी सी स्माइल है जिसके बारे में फ्रैंकलिन भैया टोनी भैया से पूछ रहे थे, पर वो तो फ्रैंकलिन भैया के बेडरूम के घर के बाहर थी, यहाँ पर कहाँ से आ गई? कुछ तो गड़बड़ है। मुझे जल्दी से फ्रैंकलिन भैया की बॉडी को लेकर यहाँ से जाना होगा। मुझे तो लगता है गाइस इस घर में कोई मॉन्स्टर या भूत है या फिर चोर घुसा पड़ा है जो हमें इस घर से बाहर निकालना चाहता है। फ्रैंकलिन भैया आप चिंता मत कीजिए, मैं आपको बचा लूँगा और ये भी पता लगा लूँगा कि आपको किसने मारा, इस घर में ही क्यों मारा, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है। ए जो भी इस खतरनाक क्रीपी स्माइल के पीछे छुपा पड़ा है मैं उसको छोड़ूंगा नहीं, समझा? मेरे फ्रैंकी भैया बहुत ब्रेव है। गाइस मैं किसी से हेल्प मांगने जाता हूँ जिससे कि मेरे फ्रैंकी भैया की बॉडी हम दूर कर पाए। मैं इतना सा फ्रैंकलिन भैया की बॉडी मूव नहीं कर पाऊंगा। हैं ये क्या, मैं हवा में क्यों लटका हूँ? बचाओ, अरे कोई प्लीज़ मेरी हेल्प करो, मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ? <laughs> मुझे में आग लग रही है। गाइस प्लीज़ हेल्प मी। ये AVENGERS कहाँ पर रह गए? अभी तक वो तो फ्रैंकलिन भैया का फ्यूनरल का सामान लेने गए थे, वो वापस नहीं आए। लगता है मैं भी मर ही जाऊँगा। छोड़ मेरे को। मैं समझ गया, ये मॉन्स्टर हाउस है, इसमें भूत है, ये ये हाउस चल सकता है और किसी को मार भी सकता है अपनी ताकत से। ये नया घर नहीं, ये मॉन्स्टर घर है। <laughs> हमारा पुराना घर ही अच्छा था। आज के बाद मैं कभी नया घर नहीं मांगूंगा। प्लीज बचाओ कोई।
गाइस मैंने ब्लैक फ्रैंकलिन को बहुत ढूंढा नॉर्थ यैंकटन में, लेकिन वो मुझे कहीं नहीं मिला। कोई कुछ तो छुपा रहा है, मुझे समझ नहीं आ रहा है कि असल में फ्रैंकलिन को किसने मारा भाई, वो भी उसी के हैं। ये क्या <laughs> ये क्या हो गया?
अरे बाप रे, shinchan कहाँ चला गया?
ये, ये, ये क्या कह रहे हो तुम लोग? मैं तो तुम लोगों को यहीं छोड़ के गया था। भाई हम फ्रैंकलिन के लिए फ्यूनरल का सामान लेने गए थे, लेकिन वहां पर हमने देखा कि किसी का एक्सीडेंट हो गया है। बिल्कुल, और फिर हम उसकी मदद करने लगे हॉस्पिटल पहुंचाने में। इसी चक्कर में हमें पूरी रात लग गई और जैसे ही हम सुबह को वापस आए देखा तो shinchan गायब है। क्या shinchan गायब है? लेकिन shinchan गया कहाँ? तुमने देखा नहीं होगा ठीक से, वो घर में हो सकता है जाकर सो गया हो। लेकिन फ्रैंकलिन को छोड़ के shinchan घर में जाके क्यों सोएगा? वो तो ठीक है, पर फिर भी बच्चा है, क्या पता वो थक गया हो। गाइस अब ये क्या चल रहा है भाई? shinchan कहाँ पर है? गाइस अगर आपको shinchan के बारे में कुछ भी पता है तो प्लीज कमेंट में लिखिए। और ये क्या इतना सारा ब्लड? अरे अरे भैया ये ब्लड कहाँ से आया इतना सारा? ओ my God, कुछ तो गड़बड़ हुई है रात को फिर से। एक बात मुझे समझ नहीं आ रही, यहाँ पर दिन में कुछ नहीं होता है, जो होता है रात को ही क्यों हो रहा है इस घर में? या चल क्या रहा है भाई? जब से नया घर बना है तभी से चीजें ऐसे बिगड़ रही जा रही हैं, मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा है कि को कुछ गड़बड़ है भाई, कुछ तो गड़बड़ है इस घर में। जो भी हो रहा है गाइस इस घर को बनाने के बाद ही हो रहा है। आपको क्या लगता है, क्या इस घर में कुछ गड़बड़ है? अगर ऐसा है तो प्लीज कमेंट में यस लिखिए। ओ my God, तुम लोग प्लीज यहाँ पर कुछ तो बताओ, कोई तो तरीका होगा shinchan को ढूंढने का। hulk को नहीं पता। मेरी बात सुनो, फिर तो मुझे लगता है हमें आज रात को इस बात की इंक्वायरी करनी होगी कि दिन में इस घर में कुछ नहीं होता, पर रात को जो होना होता है वो हो जाता है। हम रात का वेट करते हैं। अरे हम यहाँ पर टोनी क्यों खड़े हैं? मैंने फ्रैंकलिन की बॉडी को AVENGERS के साथ अंदर भेज दिया है। अब यहाँ पर मैं ये देखना चाहता हूँ रात को ऐसा क्या होता है कि यहाँ पर लोग गायब हो रहे हैं और इवन मर भी रहे हैं। इवन फ्रैंकलिन भी यहाँ पर कह रहा था कि उसने कुछ क्रीपी सी स्माइल देखी थी वॉल पर, लेकिन वो गायब हो गई थी। बिल्कुल सही कहा, लेकिन hulk को समझ नहीं आ रहा है। मेरे हिसाब से अगर हम इस घर के इतने पास खड़े रहेंगे तो हो सकता है जो भी यहाँ पर घर में गड़बड़ कर रहा है वो करे ना, हमें दूर जाके कहीं छुपना पड़ेगा गाइस, तब पता चलेगा। उम्मीद करता हूँ अवेंजर्स ठीक हो। अवेंजर्स तुम्हें सुन पा रहे हो?
हम्म, सुन पा रहे हैं टोनी।
कोई भी गड़बड़ हो तुम मुझे करना कॉल। बाकी मैं एक काम करता हूँ, hulk फोन है तेरे पास? हाँ hulk के पास फोन है, ला मुझे जल्दी फोन दे। ओके अब जल्दी से काम करते हैं गाइस, फोन चेक करते हैं टाइम कितना हो रहा है। अरे ग्यारह बज रहे हैं। ऑल राइट अब भी देखते हैं गाइस रात के ग्यारह बज रहे हैं, मतलब आधी रात होने वाली है। फाइनल गाइस बारह बज चुके हैं। व्हाट, बारह बजते ये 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 क्या हो गया? hulk वो लाइट तूने जलाई है क्या? नहीं hulk ने तो ऐसा कुछ नहीं किया। अरे ये तो वही रेड सी क्रीपी सी स्माइल है जिसके बारे में फ्रैंकलिन बात कर रहा था। गाइस ये वही स्माइल है ना, अगर आपको लगता है तो कमेंट में यस लिखिए। ये घर के सामने वाली वॉल पर है, पर फ्रैंकलिन तो अपने बेडरूम की वॉल पर बोल रहा था। ओ my God कुछ तो गड़बड़ है। hulk तुझे कुछ दिख रहा है वहां से? घर के अंदर कोई है क्या? नहीं hulk को कुछ नहीं दिख रहा, बस उस खतरनाक स्माइल के अलावा। hulk को समझ नहीं आ रहा, hulk पहचान के रहेगा कि उस स्माइल के पीछे कौन है। बिल्कुल सही कहा hulk, आजा अब साथ में मिलके हम यहाँ पे पता करते हैं।
अरे भैया यार हमारी गाड़ी को खराब होना था, कोई नहीं चलो अपने घर पहुंच ही गए। अरे हम अपने घर आए हैं कि दूसरे के घर? ये तो फ्रैंकलिन का घर नहीं लगता है हमको। अरे ई का चीज है भाई, अरे बड़ी प्यारी लग रही है यार, लाल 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 लाल।
ओ भाई हेलो हेलो हेलो, अरे ये उसके पास क्यों जा रहा है? हेलो ओ हेलो भाई।
अरे कितनी खतरनाक लाइट है। अरे बाबा, अरे बाबा। <laughs> ऐसा लगता है यहाँ पर फ्रैंकलिन ने कोई पार्टी रखी है, ये लाइट पार्टी में लगाई जाती है।
अरे बाप रे, hulk, hulk को तो लगता है वो इंसान खतरे में है, मुझे भी वही लग रहा है। ओ my God ये क्या? hulk देखो, अबे वो लाइट नहीं है, वो किसी का मुंह है। अरे वो किसी का मुंह नहीं है, वो उस घर का मुंह है। अरे ये, ये तो मॉन्स्टर हाउस है भाई साहब, मैं इस मॉन्स्टर हाउस को छोड़ूंगा नहीं। एक मिनट, हमने अपने हाथों से रातों रात इस घर को बनाया था, इस घर को ये क्या हो गया कि इंसान खाना शुरू कर दिया। कहीं कहीं गाइस इस मॉन्स्टर हाउस ने तो मेरे फ्रैंकलिन को नहीं मार दिया। अगर ऐसा है तो आप लोग प्लीज कमेंट में यस लिखिए। कहीं shinchan को भी तो इसी ने गायब नहीं कर दिया। बिल्कुल hulk को तो यही लगता है। मेरी बात सुन hulk, हमें ना यहाँ पर बहुत सारे वेपन्स और एक्सप्लोसिव्स की जरूरत है। हमें इस घर को आज के आज रात ही डिस्ट्रॉय करना होगा और उसके बाद ये भी पता करना होगा कि असल में इस घर में ऐसा क्या हुआ था जिस वजह से ये मॉन्स्टर हाउस बन गया, ना कि नॉर्मल हाउस। बिल्कुल सही कहा, हम अभी के अभी वेपन और खतरनाक गन्स लेकर आते हैं। बिल्कुल, अरे बाप रे क्या, हाँ, hulk को मारा। ओ नो, ये घर अटैक भी करता है दूर से दूर। मैंने सोचा पास पे जाने पे ये घर अटैक करता है, पर ये तो एक आयरन मैन की लेजर की तरह शूट भी कर सकता है। अरे बाप रे ये क्या, नहीं, बचाओ। ओ my God Avengers, मेरी आवाज आ रही है तुम लोगों को? अरे ये अवेंजर्स कुछ बोल क्यों नहीं रहे हैं भाई? अवेंजर्स घर से बाहर निकलो, ये घर नॉर्मल घर नहीं है, ये मॉन्स्टर हाउस है। हा, हा, हा। hulk को मार दिया, hulk से उठा भी नहीं जा रहा है। hulk भाग भाई वहां से, ये घर बहुत ज्यादा क्रीपी है। ओ my God, पानी, मुझे पानी चाहिए भाई, मेरा गला सूख गया चीखते चीखते। अरे बाप रे, ये मैं कहाँ पर हूँ? अभी भी लाल लाल रोशनी आ रही है, लगता है मैं अभी भी जिंदा ही हूँ। अभी तक तो उस घर को आ, मुझे खा लेना चाहिए था, पर मुझे उसने जिंदा क्यों छोड़ा? hulk तो ठीक है, अबे hulk का सर कहाँ पर है? hulk, hulk भाई एक मिनट, अरे नहीं उसका hulk का सर नीचे है। मुझे लगा ये मॉन्स्टर हाउस hulk का भाई हेड ही खा गया। अरे बाप रे, hulk को तो डर लग रहा है टोनी, hulk को यहाँ से भागना पड़ेगा। हमें यहाँ पे सिर्फ भागना नहीं है, इस घर को डिस्ट्रॉय भी करना है और अवेंजर्स को भी बचाना है। गाइस अगर आप चाहते हैं हम पता करें कि फ्रैंकलिन को इस घर ने क्यों मारा और shinchan को इस घर ने कहां पर भेज दिया और साथ साथ में इस घर को हम डिस्ट्रॉय कर दें या किस तरह से डिस्ट्रॉय करें, तो कमेंट में जल्दी ज्यादा से ज्यादा पार्ट टू लिखिए, पार्ट टू 500 प्लस कमेंट्स कीजिए, हम जल्दी वापस आएंगे प्लीज।